Hello friends, welcome to cook with Dee. आज हम बनाएँगे बापा के फेवरेट modak. तो सबसे पहले एक कढ़ाई में हम डेसिकेटेड कोकोनट ले लेंगे, एक कटोरी। इसे अच्छी तरह से भून लीजिए, हल्का सा ब्राउन हो जाए तो इसे दूसरी परात में निकाल के रख दीजिए। अब उसी कढ़ाई में हम आधा किलो खोआ डाल देते हैं। इसे अच्छी तरह से पहले हाथ से ही मैश कर लीजिए। उसके बाद हम इसे एकदम धीमी आंच पर भूनेंगे जब तक ये इस तरह से सॉफ्ट ना हो जाए। अब जब ये सॉफ्ट हो चुका है और हल्का सा ही भूनना है हमें, तब हम इसमें डालेंगे भुना हुआ नारियल का बूरा। और दूसरी तरफ एक मिक्सर में आधा कटोरी शक्कर और बादाम डालकर हम अच्छी तरह पीस लेंगे। अब इस मिश्रण को भी हम इसी खोए में डाल देते हैं और अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद लास्ट में हम इसमें इलायची पाउडर डाल देते हैं। आप चाहे तो इसमें किशमिश वगैरह भी ऐड कर सकते हैं। इस मिश्रण को आप 15 से 20 दिनों तक फ्रिज में आराम से रख सकते हैं और जब चाहे modak तैयार कर सकते हैं। Modak बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 250 ग्राम मैदा लिया हुआ है। थोड़ा सा पिंच भर इसमें सॉल्ट डाल रही हूँ और मोयन के लिए मैं गरम तेल डाल रही हूँ। लगभग एक चम्मच डाला है मैंने, हमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। और इस तरह से जब ये क्रम्बल्ड हो जाए तब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करेंगे। बहुत ज़्यादा पानी नहीं ऐड करना, हमको थोड़ा सा सख्त आटा ही इसके लिए तैयार करना है जिससे कि modak जो है वो क्रिस्पी बने। अब हम इसके छोटे-छोटे बॉल्स बना लेते हैं इक्वल साइज में। ध्यान रहे कि हमें बहुत बड़े-बड़े बॉल्स नहीं बनाने हैं। अब इसकी छोटी सी पूरी बेल लेते हैं तो एकदम ट्रांसपेरेंट सी बेलनी है और आजू-बाजू की जो किनार है इस पे हमें ज़्यादा प्रेशर डालना है बेलते वक्त। और गोल पूरी तैयार करने के बाद साइड्स में मैं इसमें पानी लगा रही हूँ जिससे कि अच्छे से ये चिपक जाए। और बनाने का यही एक ईजीएस्ट वे है कि आप पहले पूरी को बीच में से फोल्ड करें और अच्छी तरह से इसे प्रेस करके फिर इसकी कलियाँ बनाएँ, तो कभी भी आपके modak जो हैं वो फूटेंगे नहीं और बहुत अच्छा शेप आ जाता है। अब इसे बहुत धीमी आंच पे हमें तलना है, तेल ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। और इस तरह से शुरू में पहले आप डाल दीजिए और उसके बाद फिर इसकी जो ऊपर की लेयर है वो थोड़ी ज़्यादा मोटी होती है, तो इस तरह से अलट पलट करके आप एकदम धीमी आंच पे ही इसे तल लीजिए। और इसके लिए मैक्सिमम आपको 3 से 4 मिनट लगेगा। तो देखिए हमारे modak जो हैं ऑलमोस्ट बनकर रेडी हो चुके हैं। बाहर से बहुत ही अच्छे क्रिस्पी हैं और आई होप आपको ये modak की रेसिपी बहुत इजी और पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। See you in the next video.